Hello friends, welcome to my channel vba Fun and today I am going to show you a amazing trick to create a ultimate dashboard in Userform, जहां मैंने इसमें ये एबिलिटी दिया है कि आपको जिस पीरियड का देखना है आप जस्ट यहां पे मंथ को सेलेक्ट करेंगे एंड डीसेलेक्ट करेंगे और रिपोर्ट आपका जनरेट हो जाएगा। यहां पे dashboard आपका तैयार हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मुझे अगर जैन से लेकर जून का रिपोर्ट देखना है तो यहाँ पे जैन से लेकर जून तक मैंने सेलेक्ट किया हुआ है और मेरा रिपोर्ट जो है यहाँ पे तैयार हो गया है। साथ में अगर मुझे ऐड जुलाई का भी ऐड करना है तो जुलाई का भी रिपोर्ट मेरा तैयार है। साथ में एक चीज़ आपने और नोटिस किया होगा कि जब हम एक पे क्लिक कर रहे हैं तो मेरा तीनों जो, तीन ग्राफ हैं, ये तीनों के तीनों ग्राफ अपडेट हो रहे हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर सब मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके और बेल नोटिफिकेशन को जरूर इनेबल कर ले, जिससे कि कोई भी नया वीडियो आए तो आपको समय पे मिल सके। साथ में एक चीज़ और मैं बता दूं कि इस application का सोर्स कोड मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया है, लिंक दे दिया है आप। तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बता दूं कि आपका एक क्वेश्चन हो सकता है कि हम इस dashboard को Userform में क्यों बनाएं। तो मेरा जवाब होगा कि सपोज that मान लो कि आप कोई सॉफ्टवेयर बनाए हो जहां पे, या कोई application बनाए हो excel में जहां पे आपने Userform में सारा कुछ डिजाइन कर रखा है। जब भी आपका Userform खुल रहा है तो excel शीट दिखाई नहीं दे रहा है, राइट। और क्लाइंट ने आपसे कहा कि हमें dashboard भी चाहिए कि हमें वहां पे दिखता रहे कि हमारे सेल या परचेज का स्टेटस क्या है, हम ग्राफ के थ्रू कैसे देखें। उसके लिए आप कहीं ऐसा तो नहीं करोगे ना कि आप हर बार क्लाइंट के पास जाओगे फिर उनके डाटा को अपडेट करोगे आप और फिर जाके dashboard उनका रेडी करोगे, ऐसा तो होगा नहीं। वो ऑटोमेटिक अपडेट होना चाहिए, यानी कंप्लीट डायनामिक होना चाहिए कि कल को इसमें जैसे अभी मेरे पास 500 डाटा है, इसमें और भी डाटा ऐड होते चले जाए तो ऑटोमेटिक हमारा dashboard जो है, जो हमारा ग्राफ वगैरह रहेंगे वो ऑटो अपडेट होता रहे। हम डिलीट भी करें तो भी अपडेट हो, ऐड भी करें तो भी अपडेट होता रहे। तो इसके लिए ये ज़्यादा ज़रूरी है कि Userform में कैसे हम एक डायनामिक dashboard बना सके वो आना चाहिए। तो इसी को देखते हुए मैंने आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए लाया हूं। इसमें आप देखेंगे कि जैसे कि मैंने यहाँ पे एक टेबल लिया है जो मेरा डाटा है जिसके बेस पे हमारा dashboard क्रिएट होगा। अब इस डाटा को आपको सबसे पहले क्या करना है, टेबल में कन्वर्ट करना है। टेबल में कन्वर्ट क्यों करना है, टेबल में कन्वर्ट कैसे करते हैं पहले ये बता दूं कि इंसर्ट में जाकर आप अपने डाटा को सिलेक्ट कर ले और यहाँ पे टेबल बटन को क्लिक कर देंगे।
यहाँ पे देख रहे हैं टेबल का, टेबल को क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ये टेबल में आपका कन्वर्ट हो जाएगा। डाटा को टेबल में रखने से बेनिफिट ये होता है कि सपोज that इसके नीचे में कोई भी डाटा अगर आप ऐड करोगे तो ये ऑटोमेटिक इस टेबल के अंदर चला जाएगा। सपोज that मान लो कि मैंने यहाँ पे दो बारह बाईस डाटा डाला और बिहार कर दिया, फर्नीचर और जो अमाउंट है हम अभी डाल देते हैं। तो देखिए ये ऑटोमेटिक यहाँ पे देखेंगे आप, मैं इसे बड़ा कर दूं, यहाँ पे देखेंगे एक ब्लू कलर का आ रहा है, ठीक है, मतलब कि ये ऑटोमेटिक इस टेबल के अंदर चला गया डाटा। इसके नीचे जो भी डाटा अपेंड होते रहेंगे वो डाटा उस टेबल के अंदर चला जाएगा। जब आपका डाटा यहाँ पे टेबल आप बना ले, उसके बाद आपको क्या करना है, एक इसी डाटा को लेके pivot table क्रिएट करना है। तो हम pivot table यहाँ पे क्रिएट करेंगे, पिवट पे जाके क्लिक करेंगे और सिंपल हमें ओके कर देना है, राइट। अब इसमें आपने यूजर देखा है अभी Userform में कि तीन तरह के थे। एक था किस तरह का, जैसे यहाँ पे आप आएंगे तो देखेंगे एक डेट यानी मंथ के हिसाब से था, एक स्टेट के हिसाब से था और एक कैटेगरी के हिसाब से। तीन मैंने ग्राफ बना रखे थे। तो यहाँ पे करना है pivot table और यहाँ पे सबसे पहले लेना है मुझे order date, right. Order date से मुझे ईयर और क्वार्टर इस दोनों को हटा देना है, केवल हमें मंथ रखना है। और इसके वैल्यू क्या लेंगे, तो वैल्यू हम लेंगे परचेज, जो भी हम आइटम परचेज कर रहे हैं, ठीक है। ये एक बन गया, राइट। अब मुझे एक चीज बताओ, ये तो हो गया आपके किसके लिए, ईयर के लिए। तो मुझे अब दूसरा किसके लिए बनाना है, तो कैटेगरी के लिए। तो आप यहाँ पे चल के एक दूसरा यहाँ पे बना लीजिए और इसे भी बड़ा कर देते हैं। और इसके जगह पे क्या करना है, जस्ट आपको ऑर्डर डेट हटाना है, सम ऑफ परचेज भी हटा दीजिए और इसके जगह पे आप ले लीजिए स्टेट और फिर यहाँ पे आपको लेना है सेल यानी परचेज, सॉरी परचेज लेना है। और इसी तरह एक और बनाइए, क्योंकि तीन ग्राफ मुझे बनाने हैं तो तीनों में जाएगा, यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। और इसके जगह पे हम क्या डालेंगे, ये सब हटा देंगे और इसके जगह पे हम डालेंगे हमारा कैटेगरी और परचेज इसमें रहेगा। तो तीन pivot table बनाना है। अब इस तीनों के बेस पे हमें क्या करना है, तीन ग्राफ बना लेने हैं। तो चलिए मैं यहां पे तीन अभी स्टार्ट हो रहा है। आप कल आपके मन में ये क्वेश्चन आ रहा होगा बार बार कि अगर इसमें कोई डाटा ऐड होगा तो यहां पे इसे रिफ्रेश भी तो करना होगा बार बार, तभी तो जाके हमारा ग्राफ या डाटा जो है अपडेट होगा। तो आपका सोचना एकदम सही है, हमेशा हमें रिफ्रेश करना होगा, लेकिन हम इसे रिफ्रेश मैनुअल नहीं करेंगे। हम इसे सारा इसमें जितने भी चीज हैं एवरीथिंग ऑटोमेटेड होगा। तो चलिए देखते हैं कैसे हमने इसे बनाया है।
तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे एक ग्राफ लेते हैं। तो सिंपल से हम ग्राफ लेंगे, यहाँ पे लाइन ग्राफ ये वाला लेते हैं। सॉरी इसे डिलीट करूँ, मैं पहले इसे सेलेक्ट कर लूँ और यहाँ पे इंसर्ट कीजिए। आपको जो भी मन करे आप ले सकते हैं। पहले तो ये सब यहाँ से हटा दीजिए, hide all field button on chart, जिससे ये बटन हट जाए। ये टोटल को हटा दीजिए और इसे हटा दीजिए। इसके बाद मुझे क्या करना है, इसके डिजाइन में जाना है और ये जो डिजाइन है ना इसको सिलेक्ट करना है। थोड़ा देखने में अच्छा लग रहा है, राइट। अब इसे जो है हम थोड़ा लंबा रखेंगे, थोड़ा बड़ा रखेंगे और इसे छोटा करेंगे। और इसका आउटलाइन, जो आउटलाइन है उसे भी नन कर देंगे, इसका नो आउटलाइन करेंगे। ये हमारा यहाँ पे बन गया, राइट, ओके। अब ये एक यहाँ पे हो गया एग्जैक्ट हमारा। अब इसके लिए इस pivot table से मुझे बनाने हैं। तो यहाँ पे हमारा क्या है, ये भी हम लेंगे लाइन chart ही। तो यहाँ पे चलते हैं और जल्दी से एक और लाइन chart ले लेते हैं और सेम प्रोसेस इसके लिए भी अपनाई कर, अप्लाई करेंगे। इसे यहाँ से डिलीट कर दीजिए, ये डिलीट कर दीजिए और इसके डिजाइन में जाकर हम इसे यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। इसके भी आउटलाइन को आप नील कर यानी जीरो कर दे, हटा देंगे और इसका साइज आप अभी जो भी रखना है रख दीजिए। मैं इसके बारे, इसके साइज, एक बात और ध्यान रखिएगा, इसका साइज बहुत इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है Userform में ग्राफ को ले जाने के लिए। अब यहाँ पे एक और मेरा टेबल है, इसके लिए भी हम एक इंसर्ट करेंगे क्या, chart. लेकिन chart इसमें जो हम करेंगे वो इस तरह का करेंगे। इसमें भी सेम प्रोसीजर, ये सब हटा देंगे यहाँ से, ये सब कुछ नहीं रखना है मुझे, ये सब हटा देंगे और इसका डिजाइन हम सेम रखेंगे जिससे कि देखने में ये अच्छा लगे। ये वाला डिजाइन, या सॉरी यहाँ पे वो डिजाइन नहीं आ रहा है, ये डिजाइन मुझे लेना है और इसका भी जो आउटलाइन है उसको जीरो कर देंगे। इसे भी आप छोटा बड़ा कर दीजिए, जो करना है, जिस तरह का साइज आपको रखना है ऐसे आप रख सकते हैं। बट इसका साइज इंपॉर्टेंट क्यों है वो मैं आपको बताता हूँ थोड़ी देर में जब हम Userform में काम करेंगे। ओके, ये हो गया तीन। अब मुझे क्या करना है कि इसका जनवरी पे जब मैं क्लिक करूं तो जनवरी का डाटा हट जाए यहां से, फरवरी का क्लिक करूं, सपोज that मान लो कि एक साल का हम दिखा रहे हैं, तो इसमें से जब भी हम जिस पे भी क्लिक करें वो हट जाए, या अगर नहीं दिख रहा है तो वो दिखना शुरू हो जाए। तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, उसके लिए आपको याद होगा कि हम उसके लिए यूज करते हैं स्लाइसर। तो आप यहाँ pivot table पे जाएंगे और यहाँ पे इंसर्ट स्लाइसर करेंगे, राइट। अब यहाँ पे मुझे क्या लेना है, बेसिकली लेना है ऑर्डर डेट। तो ये ऑर्डर डेट आ गया, लेकिन यहाँ पे एक स्लाइसर से तो काम चलेगा नहीं, यहाँ पे मुझे क्या करना होगा, बट इसमें देखिए क्या हो रहा है। अगर हम जनवरी पे क्लिक करें तो ये चेंजेस केवल किस में हो रहे हैं, केवल इसमें हो रहे हैं, इसमें कोई चेंजेस नहीं हो रहा है, राइट, नहीं हो रहा है। अगर मुझे सभी में सेलेक्ट करना है, एक चीज और ध्यान रखिएगा, यहाँ पे जो मल्टी कॉलम है इसको जरूर ऑन रखेंगे हम, अब जैसे जिससे कि हम जिस पे भी सिलेक्ट करें वो सिलेक्ट होता रहे। अब आप, मैं इसे थोड़ा ऊपर कर दूं जिससे कि आपको दिखाई दे। अब देखिए यहाँ पे अगर मैं इसे सिलेक्ट कर रहा हूं तो ये क्या हो रहा है, केवल ये वाला जो ग्राफ है ये चेंज हो रहा है, ये और ये चेंज नहीं हो रहा है। जबकि अगर हम ईयर्स कम सिलेक्ट किए हैं तो हमारा जो स्टेट का सेल है वो भी तो घटना चाहिए, हमारा फर्नीचर जो आइटम है उसका भी तो घटना चाहिए या बढ़ना चाहिए, ऐड और सिलेक्ट एंड अनसेलेक्ट पे तो नहीं हो रहा है। इसके लिए हमें क्या करना होगा, बेसिकली ये काम कब करता है कि ये स्लाइसर किसके लिए है, इस टेबल के लिए है। अगर मुझे इस टेबल के लिए काम करना है तो क्या करना होगा, इसका भी एक स्लाइसर मुझे लेना पड़ेगा। और यहां पे हम क्या लेंगे, ये ये हमारा है स्टेट, तो स्टेट का स्लाइसर, सॉरी स्टेट का स्लाइसर नहीं लेंगे। यहां पे भी क्या करेंगे, इसमें भी हम ऑर्डर डेट का ही स्लाइसर लेंगे, राइट। अब यहां पे ऑर्डर डेट का एक हो गया, ये एक दूसरा हो गया, ये किसके लिए हुआ, तो ये हुआ इस आपके स्टेट के लिए। अब देखो इसमें क्या है कि अगर आप इस पे जनवरी पे क्लिक किए, इसको, इसको भी मल्टी सेलेक्ट करके आप एक काम करो, अप्रैल मई जून जुलाई, ये तीन बार इसे सेलेक्ट कर लो, अप्रैल मई जून, अप्रैल मई जून जुलाई, हाँ जुलाई तक, आ, जुलाई तक मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब देखिए ये डाटा और ये डाटा दोनों आपका मैच करेगा। अगर मैं इसको थोड़ा और नीचे करूं तो देखिए इसका टोटल सम कितना आ रहा है, one seven four nine eight zero three, और इसका भी कितना आ रहा है, one seven four nine eight zero three. तो हमें तो यही चाहिए था कि जब हम चेंज करें, यहाँ पे अगर इसमें से कुछ चेंज करें तो ये दोनों चेंज होना चाहिए। अगर मैं जुलाई इसका चेंज करूं तो ये, ये चेंज हुआ और इससे ये चेंज हुआ, राइट। अब उसी तरह ये चेंज नहीं हो रहा है तो मुझे इसके लिए भी करना पड़ेगा, तो इसका भी एक हम स्लाइसर इंसर्ट करेंगे और ये भी लेंगे ऑर्डर डेट से, राइट, ऑर्डर डेट, फाइन। अब ये हो गया, यहाँ पे तीन स्लाइसर हमारे बन गए, इसको भी हम सिलेक्ट कर लेते हैं और इसमें से चलिए अभी हम ये सब डिसलेक्ट कर देते हैं आपको जस्ट दिखाने के लिए। देखिए अब तीनों का अमाउंट देखिए मैच कर रहा है। अब आप कहेंगे कि Userform से आप तीन स्लाइसर कैसे आप हैंडल करेंगे, तो चलिए हमारा सीट का जो काम था वो हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हमें करना है काम Userform में, ठीक है। तो Userform में करना क्या है, सबसे पहले हम चलते हैं vbA में, और vbA में जाने के लिए क्या करेंगे, या तो डेवलपर टैब पे क्लिक करके विजुअल बेसिक करेंगे या शॉर्टकट की अल्ट के साथ F11 press करेंगे तो हम vbA में चले जाएंगे। और अगर ये डेवलपर टैब नहीं दिख रहा होगा तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे मोर में जाएंगे और ऑप्शन में जाके यहाँ पे देखेंगे कस्टमाइज रिबन है, और कस्टमाइज रिबन में इस सेक्शन में मेन टैब वाले सेक्शन में राइट साइड में जो एक सेक्शन है उस सेक्शन में आपको देखना है डेवलपर टैब जहां लिखा हो डेवलपर, वहां पे इसे चेक कर देना है, राइट। उसके बाद ओके कर देंगे और तो आपके पास ये डेवलपर टैब आ जाएगा। देन आप इस पर क्लिक करके इंसर्ट कर सकते हैं। ओके, तो ये हमने dashboard बना रखा है, इसमें कुछ खास नहीं है और थोड़ा सा टाइम को बचाने के लिए मैंने ऑलरेडी पहले से बना लिया है, ठीक है। तो इसमें क्या है देखो, अब इसका कलर जो है हम कैसा लिए, हम बेसिकली कलर चाह रहे थे इसका जो यहाँ पे कलर है वही कलर हम Userform में लेना चाह रहे थे। तो ये सेम कलर हमें पता कैसे चलेगा, तो सिंपल सी बात है, कोई भी कलर यहाँ पे फील करके हम देखेंगे। सपोज that मान लो कि यहाँ से लेके यहाँ तक आप सेलेक्ट कर लो और इसके होम में जाके इसमें कलर फील करने की कोशिश करो कि कौन सा कलर मैच कर रहा है। आई थिंक ये कलर पूरा मैच कर रहा है, राइट। अब इसके प्रॉपर्टीज में जाके आप इसको देख लो कि इसके कलर का क्या है साइज, ये क्या है। फील में जाओ, मोर कलर में जाकर यहाँ पर देखो क्या है, रेड ग्रीन ब्लू 64 64 64 है, राइट। तो वही कलर आप देखेंगे मैंने यहाँ पे बना लिया है। इसके जैसे Userform हमने इंसर्ट किया, यहाँ पे जो हम क्लिक कर रहे हैं इसके बैक कलर में, तो देखिएगा ये यहाँ पे एक मैंने कलर बना रखा है। ये ऑटोमेटिक यहाँ भी है ही, लेकिन मैंने यहाँ भी बना रखा था 64 64 करके। इसका कैसे बनेगा, यहाँ पे अगर कोई दूसरा कलर आपको बनाना है तो कैसे बनाएंगे, तो इस पर किसी भी ब्लैंक पे या जो नीचे दो सेक्शन देख रहा है इसको आप कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पे जाके आपको राइट क्लिक करना है तो आपका कलर पैलेट खुलेगा, और कलर पैलेट खुलेगा तो यहाँ पे आरजीबी के हिसाब से आप कुछ भी कर सकते हैं, राइट। जब यहाँ पे ये बन गया तो ये सिंपल सा है, टेक्स्ट है, लेवल में हमने लिया है, और ये सारे जो है यहाँ पे आप देखोगे, ये देखिए ये हमारा इमेज है, ये भी इमेज है, ये भी इमेज है। और ये इमेज कंट्रोल आया कैसे, यहाँ से इमेज कंट्रोल हमने लिया, इसको यहाँ पे डाला और इसके बैक स्टाइल को ट्रांसपेरेंट कर दिया, दैट्स इट. यही चीज हमने क्या किया है, तीनों जगह किया है। बस इसका नाम थोड़ा ध्यान रखना है आपको। हमेशा याद है कि मैं जब भी कोई डायनामिक चीज बनाता हूं तो उसके नाम जो होते हैं वो डायनामिक बनाता हूं। जैसे देखेंगे कि इसका नाम क्या है, I am G one, इसका नाम क्या है तो I am G three, और इसका नाम क्या है I am G to. इसको एक बराबर कीजिए, राइट। तो यानी वन टू थ्री तीनों का नाम अलग अलग है, I M G one two three, यानी टेक्स्ट सब में एक साथ एक जैसा है, बट चेंज क्या हो रहा है, केवल नंबर चेंज कर रहे हैं।
अब इसी में आते हैं इस बटन में। तो देखो इसमें जो है बेसिकली मैंने किया है एक लेवल का यूज, यहाँ पे देखोगे एक लेवल है और यहाँ पे दो बटन है, एक पूरा डार्क है, आप यहाँ पे देखो ये क्या है, पूरा डिजाइन है, एक, एक डिजाइन का है और एक थोड़ा सा दूसरा डिजाइन का है, और ये लेवल है, राइट। और ये बनाया है मैंने कैसे, तो इसके लिए हमने सिंपल किया है पीपीटी में, पावर पॉइंट में हमने इसे डिजाइन किया है और यहाँ पे बनाना बहुत ही आसान है। यहाँ पे आप देखेंगे ये दो इमेज को मैंने लिया है, इसके बैकग्राउंड का देखेंगे एक इमेज है और इसके ऊपर भी एक शेप है, इसके बैकग्राउंड में भी शेप है और ऊपर भी शेप है, बट बैकग्राउंड वाले शेप को हमने क्या किया है, सभी में क्या कलर डाला है, जो हमारे Userform का बैकग्राउंड कलर है, यानी 64 64 64 आरजीबी कलर, राइट। और इसमें यहाँ पे जो है थोड़ा सा हमने ग्रेडियंट फील डाला है। इसके अगर प्रॉपर्टी में जाए और यहाँ पे आप फॉर्मेट शेप में देखेंगे तो यहाँ पे जो हमने फील किया है ये देखिए, ये ग्रेडियंट मैप है, इसके लिए है कि यहाँ पे थोड़ा सा लाइट कर दिया है और इस वाले में क्या किया है कि उससे थोड़ा सा डार्क कर दिया है यहाँ पे, बस यही किया है, तो थोड़ा सा अंतर यहाँ पे दिखना शुरू हो गया है। और इसको क्या करना है, इसको एक्सपोर्ट करके आप देखेंगे हमने यहाँ पे ऑलरेडी एक्सपोर्ट करके जेपीजी बना लिया है, ये जेपीजी है, राइट। बट आपको ध्यान रखना है, एक चीज ध्यान रखना है खूबसूरत बनाने के लिए कि Userform में जो साइज ले, आपको एक दो बार हो सकता है कि चेक करना पड़े कि जितना बड़ा आपको बटन लेना है तो उतना बड़ा इमेज इंसर्ट कर लीजिए। जैसे यहाँ पे देखेंगे इस बटन में सपोज that मान लो कि इस बटन से मैंने ये हटा दिया, एक एग्जांपल आपको बता रहा हूँ कि इसमें से पिक्चर मैं हटा देता हूँ। अब इसमें मैं इमेज को इंसर्ट कर रहा हूँ, पिक्चर, ये पिक्चर मैंने इंसर्ट कर दिया। लेकिन अब एक चीज देखिए, अगर मैं सपोज that मान लो कि इसे थोड़ा बड़ा कर दूं तो क्या हो गया, व्हाइट हो गया, राइट। अब इसको अगर हम स्ट्रेच कर दें, स्ट्रेच मोड, तो इसकी क्वालिटी जो है ना थोड़ा सा गड़बड़ा जाएगा, थोड़ा सा देख रहे हैं इसकी क्वालिटी और इसकी क्वालिटी में थोड़ा सा अंतर आ जाएगा। इसमें जितना स्मूथनेस है वो उतना स्मूथनेस इसमें नहीं आएगा। तो आपको करना क्या है इसमें, आपको इसमें करना क्या है कि इसका जो साइज है ना, साइज जितना लेना है उतना तो आप ले ही लीजिए एक बार, बट इसे स्ट्रेच मोड मत कीजिएगा, राइट। इसको कीजिएगा क्लिप मोड में ही रहने दीजिएगा कि ऑटोमेटिक जो इसका ओरिजिनल साइज है उसी साइज में रहे। तो आपको एक दो बार प्रैक्टिस करना होगा कि छोटा बड़ा करके साइज को, कि एग्जैक्ट इसके साइज के बराबर लेने के लिए। तो उस तरह आप यहाँ पे सारे का बना लेंगे, इमेज में कंट्रोल में इमेज को डाल के आप इस तरह के बटन बना लें जिसमें कोई कोड हमें नहीं डालना है, जस्ट हमें किसी दूसरे कोड के जरिए इसको ऑटोमेट करेंगे। अब इसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ, ठीक है, और इसे भी यहाँ रख देता हूँ।
अब यहाँ पे हम चाह रहे हैं, ये सब क्या है, जस्ट इमेज है जो हमने यहाँ पे आपको बताया है कि यहाँ पे मैंने एक बना रखा था, क्योंकि Userform में आप ट्रांसपेरेंट इमेज का यूज नहीं कर सकते हैं, तो जैसा बैकग्राउंड है उस तरह का बैकग्राउंड लीजिए, उसके ऊपर हमने एक आइकॉन लिया है। ये आइकॉन आपको मिल जाएंगे, यहाँ पे देखेंगे ये आइकॉन है हमारा, और ये आइकॉन आपको इंसर्ट में जाएंगे तो यहाँ पे आइकॉन में यहाँ पे मिल जाएगा आपको सब कुछ। ओके, तो अब हम इसे बंद करते हैं। अब आता है कि जब हम इसे Userform को जब हम इनिशियलाइज करें, जब ये Userform इनिशियलाइज हो या एक्टिवेट हो तो होना क्या चाहिए, आप पहले मेथड समझते हैं कि कैसे कैसे काम करेगा। होना यह है कि सीट वन में अगर कोई डाटा ऐड हुआ है, सबसे पहले सपोज that मान लीजिए कि इस सीट में कोई डाटा ऐड हुआ है, तो जैसे ही आपका Userform इनिशियलाइज हो तो क्या होना चाहिए, यहां पे जितने भी pivot table है वो क्या होने चाहिए, रिफ्रेश हो जाने चाहिए। तो रिफ्रेश हम यहां आकर राइट क्लिक करके रिफ्रेश तो नहीं करेंगे, यहां पे जाके हम इसे रिफ्रेश पे क्लिक तो नहीं करेंगे ना, क्योंकि हमारा Userform खुला हुआ है। तो इसको हमें कोड के थ्रू करना है। तो कोड के थ्रू हम कैसे करेंगे, तो यहां पे इनिशियलाइज में जाएंगे और यहां पर कीजिए for each pivot in sheet two, हमारा pivot table किस में है, सीट टू में है। आप देखेंगे यहां पे देखिए, यहां पर देखिए ये हमारा सीट फोर लिखा हुआ है, लेकिन vba में इसका क्या नाम है, सीट फोर का जो नाम है सीट टू है। तो यहां पे कहेंगे sheet two dot pivot table और नेक्स्ट करेंगे, और सिंपल क्या करना है, पिवोट डॉट, अब देखिए यहाँ पे डॉट करने के बाद कोड आ नहीं रहा है, तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पे एक वेरिएबल को डिफाइन कर देते हैं। तो dim pivot as a pivot pivot table, ठीक है। अब यहाँ पे करेंगे dot pivot cache dot refresh, that's it. हम इतना ही करेंगे और हमारा डाटा रिफ्रेश हो जाएगा। तो चलिए इसको चेक करते हैं कि ये रिफ्रेश हुआ कि नहीं। तो सपोज that मान लीजिए जनवरी में यहाँ पे टोटल वैल्यू क्या है आपका, जनवरी में टोटल वैल्यू है one six one zero six four, right. हम क्या करते हैं, और टोटल वैल्यू कितना है, टोटल वैल्यू भी लिख लीजिए जिससे कि पता चले कि सारा आपका pivot table है वो रिफ्रेश हुआ कि नहीं हुआ। वन सेवन, सॉरी ये पूरा क्लियर फिल्टर कर दीजिए, सभी को सिलेक्ट कर लीजिए जिससे कि एग्जैक्ट आपको पता चले। तो ये है आपका four zero eight two eight three zero और जनवरी में डाटा कितना है वन सिक्स वन सिक्स फोर। अब हम यहाँ चलते हैं और जनवरी में एक डाटा ऐड करते हैं, किसी में भी फर्नीचर है और दो हज़ार है, हम दो हज़ार का डिफरेंस करते हैं। उसके बाद हम चलते हैं, देखिए अभी हमारा डाटा यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं है, एग्जैक्ट मैच कर रहा है सारा चीज। लेकिन जैसे ही हम इसे रन करेंगे तो अब आप देखिए यहाँ पे क्या हुआ, ये डाटा 2000 का डिफरेंस आ गया। टोटल वैल्यू कितना है, चालीस लाख चौरासी हजार। अब यहाँ कितना है, चालीस लाख बेरासी हजार ही पहले था, मतलब 2000 जो हमने डाटा डाला वो ऑटोमेटिक अपडेट हो गया। और जब ये ऑटोमेटिक अपडेट होगा तो ये ऑटोमेटिक हमारा क्या होगा, यहाँ पे हमारा ग्राफ अपडेट हो जाएगा, राइट। अब इसी के साथ हम अब चाहते क्या है कि सपोज that मान लो कि हम Userform को ओपन किए, उस समय हमने कुछ यहाँ पे क्लिक कर दिया था, इसमें से कुछ चीजें जो है हमने हटा दी थी, तीनों में से मार्च अप्रैल मई हट गया था। एग्जाम्पल मान लीजिए मार्च अप्रैल मई तीनों से हटा हट, यानी हम यहाँ पे अनसेलेक्ट करके Userform को क्लोज कर दिए थे। लेकिन जब दोबारा ओपन करें तो ये सारा का सारा सिलेक्टेड होना चाहिए, मतलब कि जैसे ही हमारा Userform ओपन हो ये सभी के सभी क्या हो, क्लियर फिल्टर हो जाए इसका। तो इसके लिए हम क्या करेंगे अब क्लियर फिल्टर के लिए, तो इसके कोड में चलिए यहां पे कर दीजिए dim slicer as a slicer cache, ठीक है। इसके बाद यहां पे करेंगे ये कर दीजिए रिफ्रेश pivot table और यहां पे करेंगे रीसेट स्लाइसर। अब यहां पे सेम चीज लाएंगे कि फॉर ईच एस एच नहीं sorry slicer in active workbook dot slicer cache में क्या हुआ हमारा, यहां पे फिर नेक्स्ट कर दें और यहां पे सिंपल करेंगे स्लाइसर डॉट क्या करना था मुझे, क्लियर मैनुअल फिल्टर, यानी किसी भी तरह का फिल्टर किया गया है तो उसको क्लियर कर दो, राइट। और मैं यहाँ पे वेरिएबल इसलिए डिफाइन कर रहा हूं क्योंकि इस तरह के कोड जो है ना, आ, I think आपने यूज नहीं किया होगा या यूज किया होगा तो प्लीज कमेंट बॉक्स में बताएं। तो यहाँ पे डीम देने से, वेरिएबल डिफाइन करने से क्या है कि यहाँ पे कोड आपको कुछ सपोर्ट करता है कि वो बताता है कि क्या है। अगर थोड़ा बहुत भी याद रहेगा तो जैसे है ना कि जैसे यहाँ पे हमने सपोज जैसे ही डॉट डाला तो ये सारा लिस्ट आ जाता है, तो हमें पता चल जाता है कि क्या लिखना है, राइट। अब अगर हम यहाँ पे देखिए, यहाँ पर देखिए कि अभी क्या है, मान लीजिए सपोज that ये दोनों हटा दीजिए, ये भी हटा दीजिए, ये भी हटा दीजिए, ये भी हटा दीजिए, यहाँ से भी तीन हटा दीजिए, और जैसे ही हम इसको इससे भी हटा देते हैं या इसको रहने देते हैं, कुछ डिफरेंस भी रहने देते हैं, इसमें ये कर देते हैं, तीनों में अलग-अलग हो गया। अब जैसे ही हम इसे रन करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे ये सारा का सारा क्या हो गया, फिर से सिलेक्ट हो गया, राइट, और हमारा डाटा इधर हो गया। तो मैं आपको ये स्टेप बाय स्टेप कोड और बता क्यों रहा हूं जिससे कि आप आसानी से समझ सकें कि इसे हम कैसे यूज कर सकते हैं Userform में।
ओके, अब देखो जब हमारा यहाँ पे सारा कुछ हो जाएगा तो अब मुझे क्या चाहिए, सिंपली सिंपली चाहिए कि ये डाटा जो है हमारे, सॉरी ये chart जो है वो क्या हो, हमारे Userform में आ जाए। और Userform में कहाँ है, तो यहाँ पे जो हमारा इमेज है इसमें ये फिट हो जाए, राइट। ओके, तो चलिए अब इसके लिए हमें क्या करना है, अभी ये जस्ट फर्स्ट स्टेज है, अभी डायनामिक कैसे बनेगा, जो यहाँ से बनेगा कि जब हम यहाँ पे चेंज करें तो ऑटोमेटिक हमारा डेट चेंज होना चाहिए यहाँ से। तो अभी तो हम जस्ट इनिशियलाइज के टाइम का बता रहे हैं कि इनिशियलाइज करते वक्त आपको क्या-क्या करना पड़ेगा। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे चलते हैं। अब मुझे करना क्या है कि जो भी जितने भी हमारे chart हैं वो क्या हो, उसको हमको क्या करना होगा Userform में लाने के लिए, हमें इमेज में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इमेज में कन्वर्ट करेंगे इसे। जब इमेज में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पे तीन है, तो तीन के लिए अलग-अलग कोड तो हम लिखेंगे नहीं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक चीज ध्यान रखिएगा, यहाँ पे इस chart का नाम जो है आपको ध्यान देकर रखना है कि क्या रखना है। ये क्या है, chart टू है, ये कितना है, chart थ्री है और ये chart फोर है। तो इसका नाम हम कर देते हैं chart वन, ये हमारा है chart टू, तो इसको हम कर देंगे chart टू और इसका नाम कर देंगे chart थ्री, क्योंकि ये ऊपर में चाहिए, ये नीचे लेफ्ट साइड में चाहिए और ये चाहिए राइट साइड में। ओके, तो तीन हमारे बन गए। तो हम यहाँ पे एक लूप चलाएंगे for chart number equal to one two three. अब मुझे सबसे पहले एक फाइल पाथ हम बना लेते हैं, टेम्प्रोरी फाइल पाथ। तो टेम्प्रोरी फाइल पाथ कैसे बनाते हैं, तो यहाँ पे करेंगे इनवायरन, इनवायरन डॉलर और यहाँ पर लिख देंगे टेम्प्रोरी फोल्डर। इससे क्या होगा, ये सपोज that मान लो कि यहाँ पे आप रन करो, जैसे ही आप रन करोगे तो देखिए इसका पाथ क्या आ गया, ऑटोमेटिक सी के आपका जहां भी टेम्प्रोरी फोल्डर होगा उसका ये पाथ बन जाएगा, राइट। उसके बाद यहां पे आपको करना है एंड और सेमी डबल कोट देना है और स्लैश देके करना है। इसका नाम क्या होना चाहिए, तो इसका नाम होना चाहिए chart एंड, एंड क्या मुझे देना है, बेसिकली जो chart का नाम है वही करना है। तो हम chart का नाम कैसे देंगे, chart and chart number, right. उसके बाद करेंगे एंड अ डबल कोट करके डॉट जेपीजी, ये हमारा पाथ बन गया। अगर अभी आप इसे रन करो तो यहाँ पे देखो इसका पाथ बन गया chart वन डॉट जेपीजी के नाम से, ये दिखाई दे रहा होगा आपको। अब मुझे करना क्या है कि जिस सीट में आपका chart है वो सीट आपका एक्टिवेट होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। तो हमारा ये कौन सा सीट है, दो नंबर सीट है।
तो हम यहाँ पे करेंगे सी टू डॉट एक्टिवेट, उसके बाद करेंगे C two dot shapes. Shapes में कौन सा शेप्स, तो शेप्स मुझे chart, एक बार और नाम देख ले, इसका chart है, ठीक है, chart ही नाम है, एंड हमें लगा कि चार्ट्स होगा, <laughs> सॉरी। और यहाँ पे करेंगे C H number dot select, पहले इसे सिलेक्ट करना होगा, उसके बाद मुझे करना होगा एक्टिव chart डॉट एक्सपोर्ट, और एक्सपोर्ट मुझे कहाँ करना है, तो मुझे फाइल पाथ में करना है, राइट। ओके, जब ये हमारा फाइल एक्सपोर्ट हो जाए तो उसके बाद क्या करना है, मुझे Userform में कॉल कराना है। तो Userform में सिंपल सा मैंने बताया है क्या करेंगे, मी डॉट, सॉरी डॉट नहीं करेंगे क्योंकि इसे डायनामिक बनाना है, तो I M G and क्या करना है मुझे, सी एच नंबर, यानी I M G one में chart वन भेजना है, I M G to में chart टू भेजना है, I M G three में chart थ्री भेजना है। Dot picture equal to load picture, और यहां पर क्या डालेंगे, उसके बाद जैसे ही हमारा फाइल जनरेट हो जाए, पिक्चर लोड हो जाए, उसके बाद हम वो फाइल रख के क्या करेंगे, उस फाइल को हम डिलीट कर देंगे, तो kill file path, that's it. ये आपका हो गया सिंपल और आसान तरीके से। अब जैसे ही आप इंसर्ट करेंगे देखिए डाटा आ गया आपका यहां। अब इसमें आपको थोड़ा सा सेट करना होगा कि पिक्चर छोटा है बड़ा है, जैसे आप देख रहे हो इसमें थोड़ा सा ये कट रहा है, यहाँ पे ये थोड़ा सा कट रहा है, यहाँ पे लगभग आपका पूरा आ गया है, लेकिन फिर भी इससे थोड़ा यहाँ पे देख रहे हैं अमाउंट कट रहा है। तो इसमें करना क्या होगा आपको, जैसे कि इसे थोड़ा छोटा करना होगा, तो हम इसको यहाँ पे क्या करेंगे, इस इमेज को लेंगे और इसे थोड़ा सा छोटा कर देंगे, इसको भी थोड़ा सा और इधर से छोटा कर देंगे, ये इसको भी थोड़ा देख लेंगे, वो मिला लेंगे, एक दो बार आप रन करेंगे तो एग्जैक्ट मैच कर जाएगा कि ये पूरा फिट आ रहा है या नहीं आ रहा है। अब ये देखिए ये पूरा फिट अभी भी नहीं आया, इसको और छोटा करने की ज़रूरत है, इसको भी और छोटा करने की ज़रूरत है, और इसको भी थोड़ा छोटा करने की ज़रूरत है। छोटा का मतलब कि चौड़ाई मुझे कम करना होगा, क्योंकि लंबाई ऊपर का जो है वो परफेक्ट है, केवल चौड़ाई मुझे कम करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इससे जाएंगे, सिलेक्ट करेंगे, इससे हम यहाँ कर देते हैं, इसको भी लेते हैं और इसे यहाँ कर देते हैं, यानी ये आप अपने अनुसार सेट कर सकते हैं। यहाँ पे जितना बड़ा इमेज रहेगा उतना ही बड़ा इमेज वहां जाके, क्योंकि हम स्ट्रेच नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि हमने बताया था कि जैसे ही स्ट्रेच करेंगे तो क्वालिटी क्या है, थोड़ा खराब हो जाता है, राइट। अब यहाँ देखिए ये सही हो गया, यहाँ पे टोटल है, इसे डिलीट कर देते हैं, यहाँ से, यहाँ से हम ये फाइल डिलीट कर देते हैं। अब इसमें भी क्या करते हैं, इस सब का जो आउटलाइन है ना ये खत्म कर देते हैं, ये आउटलाइन सही नहीं लगता है, तो बॉर्डर स्टाइल नन, इसका भी बॉर्डर स्टाइल नन, और इसका कर देते हैं बॉर्डर स्टाइल नन। अब हम इसे अगर रन करें तो आई थिंक ये परफेक्ट अब ये दिख रहा है मुझे। लेकिन अब सवाल आता है जो मेन है कि अब मुझे यहाँ पे चेंज करने पे क्या होना चाहिए। बेसिकली यहाँ पे जब भी कुछ चेंज हो, एक काम करता हूं, ये स्लाइसर है, बेसिकली स्लाइसर को ऑटोमेट करना है हमको। तो स्लाइसर को ऑटोमेट हमको कहां से करना है, इस बटन से, कि जब हम इस पे क्लिक करें, सपोज that मान लीजिए यहां से दिसंबर, नवंबर और अक्टूबर हटा दिए, केवल हमें सितंबर तक देखना है कि कितना सेल हुआ, क्या स्टेटस था, तीन महीने में कौन ऊपर गया नीचे गया, इस तरह का अगर मुझे देखना है तो उसके लिए हम क्या, राइट, तो उसके लिए हमें करना होगा, सिंपल सा है कि इसमें जाके, इस बटन क्लिक पे जाके आपको कोड लिखना होगा। लेकिन आप सोचो, क्योंकि लंबा कोड थोड़ा होगा, तो थोड़ा लंबा कोड होगा तो हम एक ही Userform में सारा कोड लिखना पड़ेगा, और उसके लिए हमको यहाँ पे कितने कोड लिखने पड़ेंगे, यानी जितने मंथ है, जितना बटन है यहाँ पे, उतना कोड हमें लिखना पड़ेगा, राइट। तो उसके लिए हम ये कर रहे हैं कि क्यों ना हम क्लास मॉड्यूल बना ले, राइट। क्योंकि क्लास मॉड्यूल बनाने से क्या होगा कि जो भी चेंज करना है मुझे उस क्लास, एक क्लास मॉड्यूल में चेंज कर देंगे, बाकी सारा ये काम होता रहेगा, राइट। क्योंकि बटन तो हमें लेवल में ही लगाना है, तो इसीलिए चलते हैं क्लास मॉड्यूल में, यहाँ पे इंसर्ट किया और यहाँ पे करेंगे public with events label button as a M S form dot label, right. उसके बाद यहाँ पे करना है private sub L V L button dot click, click ही करना है मुझे। तो सबसे पहले क्लिक हो तो हमको निकालना क्या है, बेसिकली देखिए पहले अभी हमको करना क्या है, अभी हमको करना है कि जब हम इस पे जनवरी पे क्लिक करें तो जो ये व्हाइट वाला दिख रहा है ये हाइड हो जाए और इसके नीचे वाला जो वो आगे आ जाए। अच्छा एक चीज और मैं बताना भूल गया यहाँ पे, आप यहाँ पे देखोगे इसका नाम देखो, इसका नाम क्या है, इसका नाम इमेज वन है, इसका नाम क्या है इमेज सेकेंड वन, और इसका नाम क्या है इमेज वन। मतलब सभी के सभी जो है एक दूसरे से लिंक है। तो ध्यान रखिएगा इसका और इसका नाम मैंने क्यों रखा है इमेज वन और इमेज एस सी सी, मतलब सेकेंड, ये फर्स्ट हुआ और ये सेकेंड हुआ। उसी तरह इसमें आप देखेंगे तो ये लेवल अगर टू है तो इसका नाम क्या है इमेज टू, और इसका नाम क्या है नीचे वाले का इमेज सेक टू। उसी तरह ये हुआ थ्री, तो थ्री है, फोर है, फाइव है और उसी से रिलेटेड तीनों है, ठीक है। तो वही हमें यहाँ पे करना है। तो ये आप थोड़ा ध्यान रखिएगा कि इसका नाम जो है जैसे मैंने यहाँ दे रखा है उसी तरह सभी को देना है। तो हमें क्या चाहिए कि जब हम इस पे क्लिक करें तो जो ऊपर दिख रहा है बटन वो हाइड हो जाए और नीचे वाला दिखना शुरू हो जाए, राइट। और नीचे वाला जब हो तो वो फिर वो हाइड हो जाए, यानी एक दूसरे पे टॉगल बटन की तरह काम करे, राइट। टॉगल बटन के लिए काम करना है तो यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले हम निकालेंगे क्या, बटन नंबर। तो बटन नंबर हमारा क्या होगा, तो L V L button dot name, जो हमारे लेवल का बटन है उसका क्या चाहिए मुझे, नंबर चाहिए, नंबर निकालना है। तो अगर लेवल का नाम निकालेंगे तो यहाँ पे सपोज that मान लो कि ये आपने इस पे इसको तो पहले सेट कर देते हैं इतना, जिससे कि पता चले कि लेवल का नाम क्या है और ये हमें पता चलता रहे, जिससे कि कोडिंग करने में हमें आसानी हो। तो इसको हमें क्या करना होगा, सेट करना होगा। तो सेट कैसे करेंगे, तो Userform में जाएंगे और यहाँ पे इनिशियलाइज में ही सबसे पहले तो ऊपर करेंगे dim level event as a new class one, right. और ये क्या है, एरे वेरिएबल हम यहाँ पे लेंगे। और टोटल हमारे कितने हैं फिर बटन, बारह है, बारह है, लेकिन एरे में जो वेरिएबल है वो जीरो से स्टार्ट होता है, तो जीरो से ग्यारह मतलब नंबर ऑफ बारह हो गए। और यहाँ पर एक लूप चलाएंगे सबसे पहले, या इसके बाद हम लूप चला सकते हैं, इसके बाद भी चला सकते हैं या इसके बाद भी आप इसके पहले भी चला सकते हैं, क्योंकि काम तो बाद में ही होना है। तो आप यहाँ पे कर दीजिए ऐड इवेंट और यहाँ पे लिखिए for add event equal to one to eleven, sorry zero to eleven. और यहाँ पे करेंगे सेट, क्या नाम था हमने, क्या नाम रखा है यहाँ पे, लेवल इवेंट, लेवल इवेंट। और पहला बार जब लूप चले तो हमारा जो वेरिएबल हो वो क्या हो, जीरो हो। तो जीरो से ग्यारह बता रहा है ये, तो हम यहाँ ऐड इवेंट की वैल्यू क्या है, जीरो है, तो हम यहाँ पे डाल देते हैं add event dot L V L button equal to, क्या सेट करना है मुझे, किसमें सेट करना है, तो सिंपल सी बात है, हमने नाम क्या दिया था, लेवल का नाम यहाँ पे क्या है, लेवल है, यही है ना, इसका नाम क्या है, लेवल है, वन है, इसका नाम लेवल टू है, इसका नाम लेवल थ्री है और इसका नाम लेवल फोर है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसका नाम देंगे यहाँ पे me level and add event, but add event यहाँ क्या, यहाँ पर क्या है, जीरो है, तो इसमें हम करेंगे प्लस वन, राइट। अब मान लो इसे रन करो, अब इस पे क्लिक करो तो मैसेज क्या आएगा आपको यहाँ पे, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ इसके जगह पे message box, message box button number, right, button number. अब हम इस Userform को इंसर्ट करेंगे और जिस बटन पे भी आप क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे आ गया ना लेवल वन, और अगर आप इस पे करेंगे तो क्या आएगा, लेवल बारह। अब इसमें से मुझे निकालना क्या है, अगर इसके बटन को चेंज आगे हाइड करना है या दिखाना है तो क्या करना होगा, इसके नंबर को मुझे निकालने हैं, राइट। तो नंबर कैसे निकलेगा, तो ध्यान रखिए कि नंबर निकालने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, अगर इसी में हम कर दें रिप्लेस लेवल बटन नेम में क्या ले, क्या मुझे रिप्लेस करना है, तो लेवल करना है रिप्लेस, और उसके बदले में क्या लिखना है, तो ब्लैंक, राइट। अब अगर आप Userform में गए और यहाँ पे इसे रन कीजिए, अगर मैं इसे करूँ तो यहाँ पे क्या नंबर आया, एक आ गया, यानी जो चीज मुझे चाहिए वो मुझे यहाँ मिलना शुरू हो गया। अब सुनिए कि जब हमें न्यूमेरिक वैल्यू मिल जाए तब तो हम कुछ भी कर सकते हैं, राइट। तो उसके बाद हमें क्या करना है, अब यहाँ पर करना है कंडीशन एक देंगे सबसे पहले, इफ जिस बटन पे क्लिक होगा तो वो तो वही बटन का करेगा, तो हम यहाँ पे करेंगे if user form one dot dot control, और कौन सा कंट्रोल, सबसे पहले हमारा कौन सा कंट्रोल यहाँ पे कौन सा कंट्रोल खुला हुआ है सबसे पहले देखिए, इसका नाम क्या है, इमेज वन है, राइट। तो हम यहाँ पे करेंगे if I M G and button number, यही कंट्रोल है, dot visible equal to true, then क्या हो, अगर ये ट्रू हो आपका बटन वन यानी इमेज वन अगर ट्रू हो तो क्या हो आपका, सॉरी इमेज पूरा नाम है इसका I M A G E image, अगर ये ट्रू हो तो क्या हो, सेक वाला जो नाम का है वो हमारा क्या हो जाए, ट्रू, राइट, और ये क्या हो जाए, ये हमारा फॉल्स हो जाए। अब चलो एक बार एक चीज देख लो, पहले पहले यहाँ पे हमने क्लिक किया, अब ये इस पे जैसे ही हम क्लिक किए तो बटन वन आया और देखो वो हाइड हो गया, लेकिन अब दोबारा हम क्लिक करेंगे तो केवल मैसेज आ रहा है। इस केस में अब अगर वो हाइड है और ये दिख रहा है तो फिर ये हाइड होना चाहिए और वो दिखना शुरू होना चाहिए। तो क्या करेंगे यहाँ पे इल्स के साथ एक कंडीशन, यही सेम कंडीशन कॉपी कीजिए और यहाँ पे इल्स कर देंगे, इल्स, और इसको आप पेस्ट करके उल्टा कर दीजिए, इसको फॉल्स कर दीजिए और इसको ट्रू कर दीजिए। अब ये मैसेज बॉक्स की मुझे जरूरत नहीं है क्योंकि अब समझ गए हैं। यहाँ पे इसे रन किया, अब इसे अगर हम क्लिक करें तो ये क्या हो रहा है, और ये अब सारे बटन में काम करेगा। यही बेनिफिट होता है क्लास का कि एक के लिए बनाया, ये सभी में सेम काम करेगा। अब मैं चाहता हूं कि जैसे ही मैं इस जनवरी पे क्लिक करूं तो क्या हो, जितना भी इसमें जनवरी सिलेक्ट है वो हट जाए और हमारा डाटा जैसे ही हटेगा तो ये डाटा अपडेट हो जाएगा, हमारा ग्राफ अपडेट हो जाए, और जैसे ही ग्राफ अपडेट हो तो क्या हो, यहाँ पे आ जाए। कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है कि हम यहाँ पे क्लिक करें, केवल इसके डाटा को चेंज करें, यानी स्लाइसर को हम चेंज करें और क्या हो, हमारा ये डाटा फिर से वो प्रोसीजर अपनाएंगे कि फाइल को एक्सपोर्ट करेगा, ग्राफ को एक्सपोर्ट करेगा और फिर इसमें ये लोड कर देगा। तो वो करेंगे कैसे हम, इसके लिए हमको क्या करना है, इसी क्लास मॉड्यूल में जाना, राइट, और यहां पर हमको करना है एक दूसरा कंडीशन हम देते हैं। कौन सा कंडीशन देंगे कि हमको स्लाइसर चेक करना है। मतलब यहां पे अभी आपने जो एक लूप चलाया था, ये जो स्लाइसर के लिए आपने लूप चलाया था, यही चीज मुझे करना है, इसी को लूप चलाना है। इसको कॉपी करके हम यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं। यहाँ पे अगर हो तो वेरिएबल डिफाइन कर लीजिए, जिससे क्या होगा, इससे क्या होगा, कोड आपको सपोर्ट करेगा। तो dim slicer as a slicer catch, right. अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, for each slicer in active workbook dot slicer, right. तो अभी यहाँ हटाएँगे और मुझे ये देखना है, कंडीशन देना है। सबसे पहले क्या कंडीशन देना है मुझे, कंडीशन देना है कि अगर ये वाला जो व्हाइट वाला सेक्शन है ये अगर दिख रहा है, इसका मतलब क्या है, अगर ये दिख रहा है इसका मतलब हमने इस पे क्लिक किया तो क्या हो, सपोज that मान लो हमने यहां पे इसको रन किया, राइट। अभी क्या है, ये हमारा पहला वाला इमेज क्या है और ये इमेज सेक टू है और ये वाला जो इमेज है वो हमारा इमेज वन है, राइट। हम अभी क्या है कि जैसे ये इमेज यहाँ पे दिख रहा है इसका मतलब कि जनवरी सिलेक्टेड है। जैसे ही ये इमेज वन आपका हाइड हो तो उसके साथ क्या हो, आपका स्लाइसर जो है वो स्लाइसर में जो आइटम हो उस आइटम को वो अनसेलेक्ट कर दे, राइट। तो अनसेलेक्ट करने, डिसलेक्ट करने के लिए हम क्या कोड लिखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे हम करते हैं क्लास मॉड्यूल में if user form one dot control, कौन सा कंट्रोल है, तो image and button number dot visible is equal to true, then क्या हो, इंडिफ कीजिए और इसमें डालिए। देन हमारा क्या हो, सबसे पहले तो जो बटन है वो तो यहां पे रन कर जाएगा, राइट, ओके। उसके बाद हम यहां पे डालेंगे स्लाइसर डॉट स्लाइसर आइटम्स, और स्लाइसर आइटम क्या है, आप excel में जाके देखो इस स्लाइसर आइटम का नाम क्या है, तीन कैरेक्टर है, यानी जैन फैब मार्च, तीन कैरेक्टर मुझे लेना है। और हमारे लेवल का कैप्शन क्या है, लेवल का जो कैप्शन है ये पूरा हमने दिया है जनवरी फरवरी मार्च, तो हमें इसका केवल तीन कैरेक्टर चाहिए। तो हम यहाँ पे करेंगे left L V L button dot caption comma three, right, और इसको क्लोज करेंगे, डॉट सेलेक्टेड इक्वल टू क्या हो जाएगा, फॉल्स, क्योंकि अगर ये दिख रहा है इसका मतलब क्या है कि हमने सेलेक्ट कर रखा है, तो उसको क्या करना है, डीसेलेक्ट करना है। तो हम यहां पे करेंगे डीसेलेक्ट और उसके बाद इल्स में कर देंगे सेम इसी को कॉपी करके इसको पेस्ट करेंगे और इसको कर देंगे ट्रू, राइट। अब चलिए यहां पे इसको रन कीजिए और देखिए, अब जैसे यहां पर देखिए, जैसे ही मैं जनवरी पे क्लिक किया तो ये क्या हो रहा है, ये डाटा आपका यहाँ पे तीनों का चेंज हो रहा है और इसी के साथ यहाँ पे डाटा चेंज हो रहा है। अभी यहाँ नहीं होगा क्योंकि अभी हमने आगे, इसके आगे का कोड लिखा नहीं है, राइट। लेकिन अभी ये काम क्या कर रहा है, उल्टा कर रहा है बेसिकली। जब ये सिलेक्ट हो रहा है तो अनसेलेक्ट कर रहा है, जबकि इस वाले बटन पे ये जो हमारा आधा व्हाइट है ये वाला जब दिखाई दे रहा हो इसका मतलब कि ये सिलेक्टेड होना चाहिए, राइट। लेकिन ये काम उल्टा कर रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हमें जस्ट कंडीशन में यहां पे जाके चेंज करना होगा। प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है यहां पे, यहां पे मैं कर रहा हूं अगर सेक बटन विजुअल हो तब हमें क्या करना है, ट्रू करना है, राइट। अगर image Userform one sec button हमारा विजुअल हो तब हमें ये ट्रू करना है। तो बटन हमारा यहाँ पे क्लिक हो रहा है, ये ट्रू हो रहा है और यहाँ पे ये ट्रू हो जाएगा, देन ये सिलेक्ट करेगा और डीसिलेक्ट करेगा, राइट। अब इसको रन करके देखते हैं ये काम कर रहा है कि नहीं। तो अगर मैं इस पे क्लिक करूं तो ये डिसलेक्ट कर रहा है। अब हमारा काम यहाँ पे हो गया। अब मुझे करना क्या है, जब डीसिलेक्ट हो जाए तो जो सॉरी जब <laughs> डीसिलेक्ट मैं बोल रहा हूं तब यहाँ पे सारा काम कर रहा है मेरा बटन। तो अब मुझे करना क्या है, अब मुझे करना है जो हमने यहाँ पे एक स्टार्टिंग में कोड लिखा है ये वाला, ये इसको हमको कॉपी करना है, राइट। और क्लास मॉड्यूल में जाके यहाँ पे पेस्ट कर देना है। अब सपोज that मान के चलिए, अब यहाँ पर थोड़ा सा चेंज मुझे करना होगा, मी की जगह पे हमको क्या करना होगा, Userform one dot control, right. बाकी सब सेम रहेगा, एवरीथिंग सेम रहेगा। और इसको रन करके देखते हैं कि अब चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर मैं इसमें जनवरी पे क्लिक करूं तो ये जनवरी हो गया मेरा यहाँ पे। अगर मैं फरवरी कर रहा हूं तो फरवरी हो गया। इस तरह अगर मुझे सभी हटाना भी है, सपोज that कि मैं यहाँ पे क्या करूं, सारा हटा दे, तो ये क्या हुआ, यहाँ पे ब्लैंक हो गया। और जैसे ही हम सिलेक्ट करेंगे तो ये जनवरी का डाटा मुझे दिख गया, ये फरवरी का डाटा दिख गया, ये मार्च का दिख गया, ये अप्रैल का दिख गया। ओके, अब आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा। अब इसी में एक चीज और कर दीजिए, यहाँ पे कर दीजिए application dot visual equal to false, क्योंकि हमें excel को हाइड करना है। और यहाँ पे कर देंगे जब हमारा Userform क्लोज हो तब क्या हो, application dot visible equal to true. Fine, अब हम इसे रन करते हैं तो लो आपका कोई भी डाटा अब नहीं दिख रहा है। अब यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे दिसंबर का हटा दिया, नवंबर का हटा दिया, डाटा हमारा सारा चेंज हो रहा है, ठीक है। और अगर आप चाहते हो कि जब हमारा Userform ओपन हो तो यहाँ पे कुछ ना दिखे, तो जस्ट आपको करना क्या है, जस्ट इसे अपोजिट कोड को कर देना है। तो उससे क्या होगा, जब आप सिलेक्ट करोगे तब वो दिखना शुरू होगा, नहीं तो वो दिखना शुरू नहीं होगा, राइट। ओके, उसके बाद इसमें हम क्या करेंगे कि देखो अब हमारा सब कुछ तो हो गया यहाँ पे, लेकिन जो अगर आप इसको नीचे कर दीजिए कहीं, यहाँ पे करते हैं इज इक्वल टू और ये वाली वैल्यू डाल देते हैं। हमें ये टोटल वैल्यू भी तो चाहिए हर बार यहाँ पे, यहाँ पे टोटल वैल्यू चाहिए, ये भी एक इमेज है और यहाँ पे मैंने एक लेवल लिया है, राइट। तो इसमें सिंपल सिंपल कुछ ज़्यादा कोड नहीं करना है। Userform जब इनिशियलाइज हो तो यहाँ पे आपको करना क्या है, इसका नाम देख लीजिए एक बार क्या है। इसका नाम जो मैंने रख रखा है टोटल सेल। तो हम क्लास में भी जाएंगे या Userform में ही जाएंगे और यहाँ पर सबसे बाद में जब हमारा इंसर्ट हो जाए इमेज, उसके बाद हम करेंगे me dot total sale equal to format. Format हमको कौन सा लेना है, बी वन। तो C two dot range B one comma standard format में हमें चाहिए, ठीक है। बस ये करना है और इसी को जस्ट आप कॉपी कीजिए और क्लास मॉड्यूल में भी कहीं पे आप डाल दीजिए इसे, कहीं पे भी, राइट। अब आप इसको रन कीजिए, सॉरी मैं रेंज, और इसमें भी गड़बड़ी होगा, फिर इसे भी सही करो। यहाँ पे हो गया है ये रेंज, मी के जगह पे Userform. तो हमारा यहाँ भी डाटा चेंज हो रहा है, यहाँ भी डाटा चेंज हो रहा है, ग्राफ भी चेंज हो रहा है। मेरे कहने का मतलब है कि जब आप स्टार्ट करो तो आपका जो है ना ऑलरेडी डाटा अपडेटेड होके आपको दिखाई दे। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज अगर अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना, और प्लीज अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दे और बेल नोटिफिकेशन को जरूर इनेबल कर लीजिए, जिससे कि आपको ये जो हमारे न्यू वीडियो है उसके नोटिफिकेशन आपको मिल सके।